सौरभ के पास चल रहा हूं। उदित राज जी एक सेकंड में आ रहा हूं, उसके बाद मुझे पता है उदित राज जी की प्रतिक्रिया आज बहुत इंपॉर्टेंट भी होने वाली है। सौरभ जरा बताइए, क्या खेला का कोई चांस है क्या? क्या rjd jdu को तोड़ पाएगी क्या? क्या ऐसी कोशिश चल रही है सौरभ?
कोशिश हो रही है और आज से नहीं बल्कि परसों से ही राजद सुप्रीमो लगातार लालू प्रसाद यादव लगातार विधायकों को फोन कर रहे हैं। jitan ram manjhi को उन्होंने फोन किया, डिप्टी सीएम का ऑफर दिया, लेकिन jitan ram manjhi ने उसे ठुकरा दिया। सबसे बड़ी बात है कि आज जिम्मेदारी यानी jitan ram manjhi को मनाने की जिम्मेदारी जो है वो congress ने उठाई।
और जब पर्दे के पीछे इतनी सारी बातें चल रही हैं तो मुझे पता है टीवी पे सब कुछ नहीं बताया जा सकता, लेकिन सौरभ बता सकते हैं। सौरभ जरा बताइए, नीति ये जो तेजस्वी कह रहे हैं खेला बाकी है, क्या प्लानिंग चल रही है लालू तेजस्वी की?
जी बिल्कुल मानक, सबसे बड़ी बात है कि जो विधायकों को जुटाने की जो जिम्मेदारी थी वो राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने संभाल रखी है। कल से ही वो सारे विधायकों को खुद फोन कर रहे हैं। कल उन्होंने jitan ram manjhi को भी फोन किया था और डिप्टी सीएम का ऑफर भी दिया था और आज भी वह लगातार सभी विधायकों से संपर्क कर रहे हैं। कुछ ऐसे भी विधायक हैं जो jdu से हैं, उनसे भी संपर्क साधा जा रहा है। तो उसी के आधार पर tejashwi yadav ये कह रहे हैं कि खेला होना जो है वो Bihar में बाकी है। कल रात में, में भी tejashwi yadav ने अपने सभी विधायकों से फ़ोन किया था और फ़ोन पर उन्होंने कहा था कि इस बार nitish kumar जो सत्ता परिवर्तन करने की सोच रहे हैं तो राहें उतनी आसान नहीं होगी। तो निश्चित तौर पर rjd के तरफ से भी जो विधायकों की जो संख्या है उसको जुटाने की लगातार कोशिश की जा रही है और ऐसे में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं jitan ram manjhi. jitan ram manjhi के को दोनों तरफ से ऑफर दिया जा रहा। आज दोपहर में अचानक प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी jitan ram manjhi को मनाने पहुंच जाते हैं। उन्हें लगता है कि कहीं jitan ram manjhi की जो नैया है वो डगमगा सकती है, तो वो दोबारा पहुंचते हैं और उन्हें समझाने की कोशिश करते हैं। उन्हें समझाया जाता है कि nitish kumar आएंगे तो भी आपको नुकसान नहीं होग-, होगी, आपको जो चाहिए वो आपको जरूर मिलेगा। ऐसे में अभी खबर आ रही है कि jitan ram manjhi ने अपने तमाम विधायकों को शाम सात बजे अपने सरकारी आवास पर बुलाया है। सभी विधायकों के साथ वो बैठक करेंगे। तो निश्चित तौर पर एक बड़ी जिम्मेदारी इस वक्त कहें या काफी ज्यादा महत्वपूर्ण या सत्ता की जो चाबी है वह कहीं ना कहीं jitan ram manjhi के पास आ, आ गई है। हालांकि jitan ram manjhi के चाहने पर भी महागठबंधन का जो आंकड़ा है वह पूरा नहीं होगा, लेकिन उसके बावजूद jitan ram manjhi काफी इंपॉर्टेंट हो गए हैं। अगर jitan ram manjhi nda कोटे से हट जाते हैं तो nda का जो विधायकों की जो संख्या है nitish kumar के बाद भी एक सौ चौबीस हो जाएगी। अगर jitan ram manjhi साथ रहेंगे तो जरूर एक सौ होगी। तो अभी jitan ram manjhi के सरकारी आवास पर उनके विधायकों को बुलाया गया है। सभी विधायकों से खुद jitan ram manjhi बात करेंगे और निश्चित तौर पर मुझे लगता है कि दोनों ऑफर के बारे में वो अपने विधायकों को जानकारी देंगे, साथ ही यह भी कहेंगे कि सभी विधायक एकजुट रहे। लेकिन कल jitan ram manjhi ने जिस तरीके से मीडिया से बात करते हुए ये कहा था कि हम nda के साथ हैं, nda के साथ ही रहेंगे, तो मुझे नहीं लगता है कि jitan ram manjhi को तोड़ना या फिर nitish kumar के जो विधायक हैं उनको तोड़ना इतना आसान होगा rjd के लिए।
Okay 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 all right.
जी।
लेकिन खबर ये।